राजस्थान में कांग्रेस कह रही है कि इस बार उनकी सरकार के खिलाफ कोई anti incumbency नहीं है। विकास की ऊंचाइयों को राजस्थान ने छुआ है, जनकल्याणकारी योजनाओं की झड़ी लगा दी है और इसलिए कांग्रेस राजस्थान में फिर से सत्ता में आ रही है। इन्हीं दावों के बीच कांग्रेस ने लगे हाथ इस बार सात गारंटी योजनाएँ भी परोस दी हैं। चलिए आज कांग्रेस की इसी क्रोनोलॉजी को समझते हैं और साथ ही anti incumbency पर भी चर्चा करते हैं। यूँ तो राजस्थान में गहलोत सरकार के पाँच साल भारी संघर्ष में गुजरे हैं। पहले कोरोना महामारी से संघर्ष, फिर अपने चिर प्रतिद्वंदी पूर्व डिप्टी सीएम sachin pilot से संघर्ष और इसी के साथ खुद की सरकार को सियासी संकट से बचाने का संघर्ष। इस सब के बीच गहलोत सरकार प्रदेश की जनता को चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना, ओल्ड पेंशन स्कीम, महँगाई राहत योजना का तोहफा दे चुके हैं। यही नहीं, चुनावों से ठीक पहले सात गारंटी योजनाएँ भी लॉन्च कर चुके हैं। इस बार गहलोत सरकार ने अपनी योजनाओं का प्रचार प्रसार भी खूब किया है। सरकार की उपलब्धियाँ और प्रदेश में गुटबाजी में बटी भाजपा और पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे की सक्रियता में कमी, शायद ये सारे ही फैक्टर्स कांग्रेस को अपने पक्ष में नजर आते हैं। इसीलिए कांग्रेसी नेता दावा कर रहे हैं कि लगातार दूसरी बार वे राजस्थान में सरकार बनाने में कामयाब हो पाएँगे। चलिए अब जानते हैं कांग्रेस के लिए सपना पूरा होना कितना आसान है या फिर मुश्किल। लगातार पाँच साल प्रदेश में सीएम अशोक गहलोत और sachin pilot के बीच जो सियासी संग्राम चला है उससे शायद ही कोई अनजान हो। हालाँकि चुनाव को देखते हुए पिछले तीन महीने से यहाँ युद्ध विराम का सा माहौल है। गहलोत और पायलट गुटों के सभी जो विधायक और समर्थक हैं उनको टिकट दिलाकर एडजस्ट कर दिया गया है। अब ऐसा करते समय विधायकों और मंत्रियों के खिलाफ जनता में जो नाराजगी थी उसको दोनों ही नेताओं ने दरकिनार कर दिया है। पहले कांग्रेस दावा करती रही कि इस बार चुनाव में युवा चेहरों को मौका देंगे, लेकिन बगावत से बचने को नए चेहरों को टिकट देने से परहेज कर लिया। कांग्रेस केवल कुछ ही विधायकों का टिकट काट पाई। अब पुराने चेहरों के दम पर कांग्रेस सरकार रिपीट करने की सोच रही है, जबकि राजस्थान के सियासी इतिहास में दिग्गज मंत्रियों और विधायकों को भी चुनाव में भारी शिकस्त मिल चुकी है। यह जानते हुए भी कांग्रेस नेतृत्व की ओर से इतना बड़ा रिस्क लिया गया है। चलिए 2013 के विधानसभा चुनाव पर ही नजर डाल लेते हैं। इन चुनावों में कांग्रेस ने योजनाओं के जरिए खूब माहौल बनाया था, लेकिन फील गुड की लहर पर सवार कांग्रेस को ऐतिहासिक हार झेलनी पड़ी। कांग्रेस के 200 प्रत्याशियों में से महज इक्कीस ही, इक्कीस ही जीत पाए। 2008 में चुनाव लड़ चुके 105 प्रत्याशियों को 2013 में फिर टिकट दिए गए, इनमें से इक्यानवे हार गए। रिपीट प्रत्याशियों में से 75 विधायक भी थे, इनमें पांच को ही जीत मिली और 70 विधायकों को हार का सामना करना पड़ा। यही नहीं, इन चुनावों में 31 मंत्री हार गए थे। हारने वालों में दुरू मियां, भरत सिंह, बीना काक, शांति धारीवाल, मास्टर भंवरलाल, ब्रजकिशोर शर्मा, परसादी लाल मीणा, डॉक्टर जितेंद्र सिंह, राजेंद्र पारिक, हेमाराम चौधरी और अन्य कई मंत्री थे। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के अलावा महेंद्रजीत मालवीय, गोलमा देवी, विजेंद्र ओला और राजकुमार शर्मा ही 2013 में जीत पाए थे। तब भी सत्ता को अंदाजा नहीं लग पाया कि सियासी जमीन कैसे खिसक चुकी है।
हालांकि 2018 में ऐसे ही सिनेरियो भाजपा के साथ हुआ। 2013 के चुनाव में प्रचंड बहुमत के साथ सत्ता पर सवार भाजपा बहुत सही इस बहुमत को सहेज नहीं पाई। वसुंधरा सरकार के फैसलों से जनता में नाराजगी बढ़ती गई। इस नाराजगी को तब सत्ता स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं थी। 2018 के चुनाव में एक विधायकों में से चौरानवे को ही फिर को फिर मैदान में उतारा। इनमें से 40 एमएलए सीट बचा पाए, बाकी चौवन विधायक हार गए। 20 मंत्री पूरी तरह पराजित हुए। तो अब आप समझ गए होंगे कि चुनावी योजनाओं के दम पर चुनाव नहीं जीते जाते हैं। anti incumbency टिकट काटने या टिकट देने के फैसलों पर भी काफी डिपेंड करने लगती है। भले ही कांग्रेस ने इस बार चुनाव मैदान में अपने जिताऊ उम्मीदवारों पर फिर से भरोसा जता दिया हो, लेकिन टिकटों को लेकर मैदान में खड़े बागी anti incumbency बनाते नजर आ रहे हैं। हालांकि ऐसी स्थिति भाजपा के लिए भी मानी जा रही है। चलिए चुनावी चर्चा में आज के लिए बस इतना ही। दीजिए इजाजत, नमस्कार।